ये तो हम सभी जानते हैं कि पासपोर्ट हमारे जीवन में अब बेहत अहम दस्ता वेज हो गया है। यदि हमें बिजनेस, ट्रिब या अन्यकारणों से विदेश जाना हो यानि कि इंडिया के बाहर जाना हो तो हमारे पासपोर्ट होना बेहत अनिवार है। बिना पासपोर्ट के हम इंडिया के बाहर जाही नहीं सकते। अब ऐसे में बात आती है कि पासपोर्ट बनवाएं कैसे। क्योंकि इसके प्रॉसेस में काफी दिन लग जाते हैं और कई सारे डॉक्यूमेंट्स भी लग जाते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पासपोर्ट बनवाने की पूरी प्रक्रिया विस्तार से बताएंगे। इसके लिए बस आपनी इस वीडियो को अंत तक देखते जाएं और एक एक कोईंट को फॉलो करें। सबसे पहले हम जानेंगे कि पासपोर्ट बनवाने के लिए कौन-कौन से दस्तावीडियों के आवशक्ता होगे। पहला अधार कार्ड, दूसरा वोटर आईडी कार्ड, तीसरा पैन कार्ड और चौथा जन्म प्रमान पत्र या दस्वीडा सेटिफिकेट। अब आप पासपोर्ट बनवाने के लिए ओनलाइन कैसे आवधन करें ये जानें। सबसे पहले आप पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट पर जानें। ये वेबसाइट है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। अब आपके सामने एक पेज ओपन होगा पासपोर्ट सेवा के नाम से। यहां आप कई सारे ओप्शन्स भी देखेंगे। जैसे की New User Registration, Existing User Registration, Check Appointment Availability, Track Application Status यदि आप पहले भी इस वेबसाइट पर अकाउंट बना चुके हैं तो आप Existing User Login करेंगे। यदि आप पहली बार इस साइट में आए तो आप New User Registration पर क्लिक करेंगे। इसमें आप अपने नजदी की Passport के अंदर Office को चुनकर सभी आवशक डेटेल्स भरेंगे। इसी में आपको अकाउंट भी बनाना है जिसमें User ID पर पासवर्ड देना है। याद रखें जो ID आप बना रहे हैं आपको आगे उसी से existing user login पर जाकर login करना है। एक बार आपने अकाउंट बना लिया अब आप existing user login पर जाकर login करें। फिर apply for fresh passport या re-issue of passport पर क्लिक करें। यह आपको दो option दिखेंगे। पहला alternative 1 इसमें आप direct online आविदन कर सकते हैं। दूसरा alternative 2 इसमें एक form download करना होगा और फिर offline जाकर यानि कि passport सिवा केंद्र पर जाकर form जमा करवाना होगा। इसमें काफी लंबा process होता है। इसलिए हम यहां आपको online आविदन करने की सला देंगे। तो सबसे पहले आप alternative 1 क्लिक है to fill the application from online पर क्लिक करेंगे। अब यहां आपसे passport का type पूछा जाएगा। आपको इन options में से चुनाव करना है। options कुछ इस प्रकार होगा। पहला apply for fresh passport या re-issue of passport फिर दूसरा type of application नॉर्मल है या तकाल। फिर तीसरा होगा type of passport booklet, 36 page की चाहिए या 60 page की चाहिए। आप जिन options को चुनेंगे उसी के हिसाब से आपका passport बनेगा। यदि आप पहली बार passport के लिए apply कर रहे हैं तो आप fresh passport वाले option का chain करेंगे। यदि आप पहले भी apply कर चुके हैं परन्तु किसी कारणवश आपका passport नहीं बन सका और आप फिर से apply कर रहे हैं तो आप re-issue of passport को चुनें। अब आप next बटन पर क्लिक करें। जब आप next बटन पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने applicant details करके एक page खुलेगा। अब आपको उन सभी की details को भढ़ना है। यहाँ आपको एक एक करके सभी column के बारे में बताते जाएंगे जिससे आपको form भढ़ने में आसान है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और बताएंगे steps को follow करें। तो पहला होता है given name। इस box में अपना नाम भर देंगे जो आपके दस्ता हुए जो में हो वही नाम दें। इसके बाद आप अपना उखनाम यानि की surname देंगे। फिर होगा gender इसके बाद आपको अपना gender choose करेंगे। फिर होगा have you ever been known by other names यानि यहां नीचे आप यह बताएंगे कि आपको किसी और नाम से जाना जाता है। यहां तो yes करें यदि नहीं तो no करें। फिर आता है have you ever changed your name यदि आपने कभी नाम चेंज किया है तो yes और no में बताएं। है या नहीं इसमें से option का chain करें। फिर आता है citizenship of India by अपनी नागिकता बता है फिर आता है PAN अगर number है आपके पास PAN card number तो यहां पर लिख दें। अपनी मैंसे कोई सरकारी नौफी करने वाले हैं या नहीं उसका yes और no में जवाब दें। फिर आता है आपका educational qualification आप कहां तक पढ़े हैं वो बताएं। फिर आता है आपका is applicant eligible for non-ECR category यहां non-ECR और ECR category में से chain करें। फिर आता है visible distinguishing mark यदि आपके शरीर में कोई निशान तो उसकी details दे सकते हैं यदि नहीं है तो no ka chain करें। फिर आता है आधार number यहां अपने आधार card का number दे। फिर आता है आपका यहां पर declaration आता है इस तरह से उस पर I agree में आप agree करेंगे। इसके बाद save option पे click करके अपनी details save करेंगे। अब आपकी application का reference number जनरेट होगा। फिर next option पर click करके next करेंगे। next करते ही family details करके एक page open हो जाएगा। इसमें पिता का नाम, माता का नाम या जो भी legal parent है उनकी details देनी है। एक बार फिर से save my details पर click करना है। फिर next वाले बटन पर click करके आगे बढ़ जाने। next करते ही आपके सामने present residential address करके एक page open हो जाएगा। यहा साले बटन पर click करके आगे बढ़ आना है। अब आपके सामने emergency contact page खुल जाएगा। इसमें मांगी गई details वो हैं जो आप से सीधे संपर करने के लिए इस्तरमाल मैंगे। अब फिर से next करना है। अब आपके सामने identify certificate या passport details करके page खुलेगा। इसमें कुछ सवाल किये हैं ज उसरे stateless लोगों के लिए इसका जवाब देना है आपको हाँ या नाम है। फिर details of previous current diplomatic official passport इसमें आप second number को चुनेंगे जो की है details not available। क्या आपने पहले भी कभी passport के लिए apply किया था। यदि किया था तो हाँ चुने यदि नहीं किया था तो ना चुने। अब इसके बाद अब आपके सामने other details करके एक page खुलेगा इसमें दिये गए सभी सवालों को हाँ नाम है जवाब देना है। इसमें यदि आपके खिलाफ कोई case चल रहा है या कभी हुआ था तो उसके बारे में details नहीं। court ने यदि आपके उपर कोई पाबंदी लगाई है तो उसके बारे म बता हैं तो आप इन सब को no करेंगे इसके बाद आप next करेंगे अब आपके passport का preview आ जाएगा जिसमें आपका passport जब बन कर आएगा तो वो देखने में कुछ-कुछ ऐसा लगेगा उसमें कौन-कौन से details आएगी वो दिखाई देगा इसे एक बार check कर लें अब next पर click करें आप जो भी documents देना चाते हैं उन्हें बताएं प्रूफ ऑफ बर्त आधार कार्ट या अन्य documents को select करें फिर proof of present residential address इस पर click करेंगे तो आपको कई documents दिखेंगे जो आपके पास हैं जो आप documents लगाना चाते हैं वो दें यदि आपको passport सेवा की service चाहिए तो yes पर click करें यदि न आपके mobile पे आपको SMS के द्वारा इसके लिए आपको 50 रुपे देने होंगे ये पैसे आपको passport office में ही देना होगा इसके बाद place वाले option पे जहां से आप form भर रहे हैं उस जगह का नाम देखें date वाली जगह पे आप जिस तारीक को form भर रहे हैं उस तारीक को भर दें फिर उ submitted successfully करके एक बेज आजाएगा जिसमें application reference number यानि ARN दिया होगा Pay and book appointment जब आपके सामने ये page open हो जाएगा जहां आपने जिस दिन की appointment चुनिए वो date आजाएगे अब चाहें तो appointment की तारीक बदल भी सकते हैं Select another appointment date करके option आएगा नीचे side में उस पर click करें आप जो date चुनना चाहते हैं उस पर click करें आपको बता दें appointment अविलेबल है कि नहीं ये आप रंगों से पहचान लेगे जैसे जिन date में appointment अविलेबल नहीं है उस date पर लाल रंग होगा जिस date पर appointment अविलेबल है उसमें हरा रंग होगा इसके बाद pay and book appointment box पर click करेंगे आप डारिक पहुँच जाएंगे payment वाले page पर जहां आप internet banking, card payment, credit card payment, other payments mode पर click करके payment कर सकेगे इसमें आप UPI के जरीए भी payment कर सकेगे पैमेंट करने के बाद अब आप view saved submitted application पर click करेंगे तो आप जितनी भी application submit की है आपने वो सब आपके सामने आजाएंगे आप किस application के बारे में जानना चाहते हैं या आपने पहली बार जो application submit की है वो choose करेंगे इसके बाद आप view printed submitted form पर click करके अपनी application को print कर सकेगे जो भी details आपने फिल की है वो सबी details यहाँ पर आजाएंगे साथी appointment के details भी आजाएंगे आप इसको print भी कर सकते हैं आपके business का सच्चा साथी